तो फाइनली मैंने यहाँ पे मल्टीप्लेयर मोड ऑन कर दिया है और मेरा दोस्त मेरे पीछे बैठ चुका है। अगर आप भी ऐसे ही मल्टीप्लेयर खेलना चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखो, मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ।
सो, और भाई लोग कैसे हो? मैं हूं जय और आप देख रहे हो JAY OP YouTube channel. तो यार आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने indian bikes driving 3D में मल्टीप्लेयर कैसे खेल सकते हो। स्टार्टिंग में आपने वीडियो देखा ही होगा, मैं मल्टीप्लेयर खेल रहा था, तो वो मैं कैसे खेल रहा था और आप कैसे खेल सकते हो वही इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ।
तो वीडियो को बिल्कुल भी आगे पीछे मत करना, ऐसे ही देखते रहना। बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे कार खड़ी है, इसे मैं आरजीबी कलर करूंगा तो ये यूनिक कार बन जाएगी। देख सकते हो यहाँ पे मैंने आरजीबी पे क्लिक किया तो ये ऑटोमेटिक अलग बन चुकी है, ठीक है। और ये लैम्बोर्गिनी पे ट्राई करते तो ये तो भाई कलर आ रहा है इस पे तो आरजीबी कलर, और ये भाग रहा है। अरे अरे रुक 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 भाई, इससे पहले ये वाली कार ले लेते हैं और आपको मैं फिर बताता हूँ कि आप मल्टीप्लेयर कैसे खेल सकते हो। तो देखो यार, पहले भी मैं एक वीडियो बनाया था और ये पार्ट टू है, ठीक है, मल्टीप्लेयर का। तो देखो मैं उस वीडियो में बताया था कि आप मल्टीप्लेयर नहीं खेल सकते हो, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि आप खेल सकते हो, ठीक है। लेकिन कैसे खेल सकते हो, कब खेल सकते हो, सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने indian bikes driving 3D में मल्टीप्लेयर कैसे खेल सकते हो, यानी कि अपने दोस्त के साथ कैसे खेल सकते हो। तो देखो आपको तो पता ही होगा हमारे गेम में अपडेट आता रहता है। तो जब गेम का अपडेट आता है ना तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आती है, लेकिन अभी तक मल्टीप्लेयर मोड नहीं आया है। तो वो मल्टीप्लेयर मोड कैसे आएगा और आप कैसे खेल सकते हो वही बताता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो आपको इस वीडियो को आपके 10-15 फ्रेंड के साथ शेयर करना पड़ेगा। और आप सोच रहे होंगे कि इस वीडियो को शेयर करने से क्या होगा, तो देखो मैं आपको बता दूं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करोगे और अगर ये वीडियो पे अच्छे व्यूज़ आ गए और इस गेम के जो developer है रोहित गेमिंग स्टूडियो, उन्होंने अगर इस वीडियो को देख लिया तो वो सोचेंगे कि चलो मल्टीप्लेयर मोड ऐड कर देते हैं। मतलब सोचेंगे क्या, अगर अच्छा ज़्यादा व्यूज़ आए तो उनको भी लगेगा कि ऐड करना चाहिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस वीडियो को शेयर कर देना है और दूसरा comment करना है कि आप मल्टीप्लेयर किसके साथ खेलना चाहते हो, आपके दोस्त के साथ या किसके साथ खेलना चाहते हो, वो comment में उसका नाम भी लिख देना, ठीक है। ऐसे लिखना कि मैं मल्टीप्लेयर मेरे दोस्त के साथ खेलना चाहता हूँ और जो दोस्त हो उसका नाम लिख देना, या फिर जिसके साथ भी खेलना चाहते हो ना उसका नाम लिख देना, ताकि उनको भी पता चले कि ये जो गेम खेलते हैं हमारा indian bike driving 3D लोग, वो लोग मल्टीप्लेयर भी खेलना चाहते हैं, ठीक है। बाकी मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूँ कि मल्टीप्लेयर मोड आ जाएगा, बस मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ। अगर आप इतना ज़्यादा करोगे ना तो उनको लगेगा कि चलो कुछ करके मल्टीप्लेयर मोड ऐड कर देते, तो अगर वो ऐड कर देंगे ना तो आप मतलब अगले अपडेट में मल्टीप्लेयर मोड मतलब मल्टीप्लेयर मोड से अपने दोस्तों के साथ खेल पाओगे। बाकी बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा आपको एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।